Hello friends, welcome to Xmart study 2.0 YouTube channel. तो साथियों, आज इस क्लास में current affairs का संपूर्ण निचोड़ करेंगे। जनवरी 2023 से जुलाई 2023 तक का टॉप 280 current affairs के क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन साथियों पिछले सात महीने का जो current affairs बना है उसमें से छाट छाट कर चुन चुन कर लिया गया क्वेश्चन है, क्योंकि आपको पढ़ना सिर्फ उतना ही है जो क्वेश्चन आपको नौकरी दिला दे। ठीक है, बिल्कुल आज इस वीडियो को आप कंप्लीट देख लीजिए। आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सारा current affairs आपको इसी क्लास में से आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो चलिए बिना देरी किए पिछले सात महीने के current affairs का संपूर्ण निचोड़ कंप्लीट क्लास आज इस वीडियो में हम लोग करेंगे। तो सभी साथियों से रिक्वेस्ट है कि साथियों अपना एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि देखिए आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। क्लास पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। आप में से कोई भी साथी नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, इससे आपको सारे क्लासेस की नोटिफिकेशन आएगी। चलिए तो इन 280 महत्वपूर्ण current affairs के क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं जनवरी से अभी तक के सारे क्वेश्चंस। एक चीज बता दूं साथियों कि मंथली current affairs जो पढ़ते हैं, कल आपके लिए जुलाई मंथ का सारा current affairs एक क्लास में करवा दूंगा। एक वीडियो आएगा वो जिसमें केवल जुलाई का current affairs रहेगा। ठीक है, चलिए अभी जनवरी से लेकर जुलाई तक के सारे क्वेश्चंस करेंगे इस क्लास में, सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन शंघाई सहयोग संगठन का नौवां सदस्य देश बना है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ईरान। याद रखिएगा, शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ का नौवां सदस्य देश कौन सा देश बना है? तो नौवां सदस्य जो है वो ईरान बना है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। पहले आठ सदस्य देश थे, अभी एससीओ में यानी शंघाई शंघाई सहयोग संगठन में अभी एक और ईरान शामिल होकर टोटल नौ अस्थायी सदस्य देश बन चुका है। अगला है, हाल ही में किस शहर में भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई है? तो देखिए भारत की पहली ड्रोन पुलिस यूनिट लॉन्च की गई है साथियों चेन्नई में। याद रखिएगा चेन्नई। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे वर्ष 2022-23 के लिए ए I F F यानी पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला है? तो देखिए वर्ष 2022-23 के लिए पुरुष फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो याद रखिए option number C correct answer हो जाएगा लाली आंजू, देखिए लाली आंजुआला छांगटे जी को। तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा। अगला है, हाल ही में किस पुरुष फुटबॉल टीम ने सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो देखिए करेक्ट है भारत ने साथियों, याद रखिएगा सैफ चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस किस फुटबॉल टीम ने जीता है? तो अपना भारतीय फुटबॉल टीम ने। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में एसबीआई के नए मुख्य वित्तीय अधिकारी बने हैं यानी चीफ फाइनेंस ऑफिसर? तो एसबीआई के अभी नए मुख्य वित्तीय अधिकारी कौन नियुक्त हुए हैं? याद रखिएगा साथियों कामेश्वर राव जी, है ना, कामेश्वर राव कोदावंती इनका पूरा नाम है, याद रखिएगा, कामेश्वर राव कोदावंती। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है? तो देखिए प्रत्येक वर्ष साथियों भारत में 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्स-, चिकित्सक दिवस यानी नेशनल डॉक्टर्स डे मनाया जाता है। ये किसके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो याद रखिएगा डॉक्टर विधान चंद्र रॉय जी के जन्म तिथि पर। तो राइट है option number B, doctor Bidhan Chandra Roy. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस टीम ने एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो देखिए एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो भारत ने, याद रखिएगा। ठीक है, देखिए सैफ फुटबॉल चैंपियनशिप भी भारत ने जीता है और एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 भी भारत ने जीता है। अगला है, प्रतिवर्ष विश्व भर में विश्व क्षुद्र ग्रह दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो विश्व क्षुद्र ग्रह दिवस साथियों ये जो है 30 जून को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष, याद रखिएगा 30 जून को। अगला है, प्रतिवर्ष भारत में 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? देखिए ये तो आपको पता है कि 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है, लेकिन किनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? याद रखिएगा प्रशांत चंद्र महालनोबिस यानी पीसी महालनोबिस, आप सभी पढ़े होंगे पीसी महालनोबिस, ठीक है, जिनको भा-, देखिए भारत, भारत में जो पंचवर्षीय योजनाएं चलती थी उनका जन्मदाता इनको कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो है उसका मॉडल भी इन्होंने ही प्रस्तुत किया था। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए विशेष निर्देशक बने हैं? विशेष निर्देशक, तो सीबीआई के नए विशेष निर्देशक कौन बने हैं? याद रखिएगा अजय भटनागर जी। करेक्ट है option number C Ajay Bhatnagar. हाल ही में कौन विश्व क्रिकेट में लगातार 100 टेस्ट मैच खेलने वाले प्रथम गेंदबाज बने हैं? तो देखिए विश्व क्रिकेट में लगातार 100 टेस्ट मैच खेलने वाले प्रथम गेंदबाज कौन बने हैं? तो याद रखिएगा नथान लियोन साथियों, नथान लियोन जो कि ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाज हैं। राइट है ऑप्शन नंबर सी। अगला है हाल ही में आईएस, देखिए आई, आईएस अनुराग वर्मा को किस राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो साथियों आईएस अनुराग वर्मा जी को याद रखिएगा सभी पंजाब राज्य का नया मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए एमडी और सीईओ बने हैं? यानी कौन व्यक्ति हाल ही में हिंदुस्तान यूनिलीवर के नए प्रबंध निर्देशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने हैं? तो याद रखिए रोहित जावा जी। रोहित जावा जी जो हैं अभी नए हिंदुस्तान यूनिलीवर के एमडी और सीईओ बने हैं।
अगला है, हाल ही में 23 जून 2023 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया गया, जिसे पहली बार किस वर्ष मनाया गया था? तो देखिए पहली बार ओलंपिक दिवस जो है ये कब मनाया गया था? तो वर्ष 1948 में, याद रखिएगा 23 जून को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो देखिए प्रतिवर्ष विश्व विधवा दिवस जो है ये साथियों 23 जून को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में कौन ब्रिक्स सीसीआईडब्ल्यूई की नई अध्यक्ष बनी है? तो भाई ब्रिक्स सीसीआईडब्ल्यूई की नई अध्यक्ष अभी कौन बनी है? तो रूबी सिन्हा जी, याद रखिएगा इनका नाम रूबी सिन्हा। हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 में 146 देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? Very very important question. Global gender gap report 2023 में भारत को कितनवा स्थान मिला है? तो 127वां आउट ऑफ 146 कंट्रीज, याद रखिएगा, यानी 146 देशों की सूची में भारत को 127वां स्थान मिला है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023 की सूची में। ठीक है साथियों, आपको क्लास जो है बिल्कुल फास्ट करवा रहे हैं क्योंकि सारे क्वेश्चन एक ही क्लास में करवाने हैं, तो ज़्यादा लंबा ना हो क्लास, इसीलिए बिल्कुल फास्ट करवा रहे हैं। अगला है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व संगीत दिवस यानी वर्ल्ड म्यूजिक डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो 21 जून को। साथियों याद रखना 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे यानी विश्व संगीत दिवस मनाया जाता है। हाल ही में कौन 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पुरुष फुटबॉलर बने हैं? तो देखिए 200 अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले पुरुष फुटबॉलर कौन बन गए हैं? तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में महेश कुमार जैन के स्थान पर आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं? तो देखिए आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर अभी बने हैं स्वामीनाथन जानकीरमन जी। याद रखिएगा किनके स्थान पर? तो महेश कुमार जैन, जो कि पहले भारत के आ, या माफ करना आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नए डिप्टी गवर्नर थे पहले, और अभी उनका स्थान लिया है स्वामीनाथन जानकीरमन जी ने। अगला है, हाल ही में कौन एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज बनी है? तो भाई देखिएगा एशियन चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय तलवारबाज कौन बनी है? तो Bhavani Devi, option number A right answer है। नेक्स्ट है, हाल ही में 21 जून 2023 को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया? तो याद रखिए साथियों अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की शुरुआत हुई थी आपका 21 जून 2015 से, और अभी 2023 में जो मनाया गया उसका क्रमांक था नौवां, याद रखिएगा नौवां, है ना। तो अभी 21 जून 2023 को जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया वो क्रमांक कितना था उसका? तो नौवां, याद रखिएगा। और पहला मनाया गया था 21 जून 2015 को, ये आपको याद रखना है। अगला है, हाल ही में कौन अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज बनी है?
तो भाई अमेरिका में पहली मुस्लिम महिला फेडरल जज कौन बनी है? तो याद रखिएगा Nusrat Chaudhary, option number C correct है, नुसरत चौधरी। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी रॉ, रॉ जो कि भारत का गुप्तचर संस्था है, रॉ के नए प्रमुख बने हैं? तो देखिए रॉ के नए प्रमुख अभी हैं रवि सिन्हा जी, याद रखिए, option number C Ravi Sinha. अगला क्वेश्चन है, देखिए हाल ही में केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा है? तो भाई केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society का नाम बदलकर क्या रखा है? तो याद रखना PM, PM memorial museum and library society. क्या है? PM memorial museum and library society, option number A right है। अगला, हाल ही में कौन, देखिएगा हाल ही में भारत के किस राज्य में गेको, गेको मिजोरामेंसिस नामक उड़ने वाली छिपकली की एक नई प्रजाति खोजी गई है? तो इसको आप साथियों आसानी से याद रख सकते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए इसको जब हम पढ़ेंगे ना गेको मिजोरामेंसिस, तो यहाँ देखो मिजोराम, मिजोराम, मिजोरम का नाम आ रहा है, तो इससे आपको मिजोरम आंसर करना है, बिल्कुल मिजोरम करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश से संबंधित महिला खिलाड़ी नाहिदा खान ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो देखिए नाहिदा खान ये पाकिस्तान की महिला क्रिकेट प्लेयर थी एक, जिन्होंने अभी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। अगला क्वेश्चन है साथियों, देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्य में पद्म पुरस्कार प्राप्त करने वाले सभी हस्तियों को दस हजार रुपये मासिक पेंशन देने की घोषणा की है? यानी जिनको पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण ये अलंकार प्राप्त हुए हैं, उन सभी हस्तियों को हर महीने दस हजार पेंशन, मासिक पेंशन देने की घोषणा की है किस राज्य सरकार ने? तो याद रखिएगा हरियाणा राज्य सरकार ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व रक्तदाता दिवस यानी वर्ल्ड ब्लड डोनर डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो साथियों विश्व रक्तदाता दिवस जो है आपको याद रखना है प्रत्येक वर्ष 14 जून को मनाया जाता है, option number C right answer है। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी को मई 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो करेक्ट आंसर है option number B Thipala Puthawong, जो कि थाईलैंड की है, याद रखिएगा, ठीक है, थिपाचा, माफ करना, थिपाचा पुथावोंग को। अगला है, हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को मई 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो याद रखिएगा हैरी टेक्टर को, हैरी टेक्टर जो कि आयरलैंड के क्रिकेटर हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिए बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो नितिन अग्रवाल जी, याद रखिएगा option number A Nitin Agarwal correct answer है। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी आधार, आधार के नए सीईओ कौन बने हैं अभी? तो अमित अग्रवाल जी, याद रखिएगा अमित अग्रवाल, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो देखिए फ्रेंच ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो याद रखिएगा इगा स्वीतिक ने। इगा स्वीतिक करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के नए अध्यक्ष बने हैं? तो याद रखिएगा पीटर एल्बर्स। याद रखिएगा इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो पीटर एल्बर्स। अगला है, हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो महिलाओं का मैंने बताया इगा स्वितिक, और पुरुषों के श्रेणी में फ्रेंच ओपन को किसने जीता है? तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने। Option number B right answer है। अगला है, हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो भाई वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक बने हैं? तो देखिए भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो याद रखिए जनार्दन प्रसाद जी। जनार्दन प्रसाद जो कि अभी नए भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के महानिदेशक बने हैं। हाल ही में कौन खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो साथियों खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है केरल, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में किसे ओवरऑल रैंकिंग में पहला स्थान मिला है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास को। साथियों याद रखिएगा हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क में ओवरऑल रैंकिंग में पहला स्थान मिला है आईआईटी मद्रास को। देखिएगा अगला एक हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व सुलोचना लाटकर का चौरानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ, वे कौन थी? तो भाई सुलोचना लाटकर ये कौन थी? अभिनेत्री थी ना, एक्ट्रेस थी, अभिनय किया करती थी, हीरोइन बोल सकते हैं। चलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में यूएनजीए के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं? तो याद रखिएगा डेनिस फ्रांसिस। साथियों देखिएगा डेनिस फ्रांसिस जो कि यूएनजीए के अठहत्तरवें अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र राज्य के किस जिले का नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर नगर रखा गया है? तो याद रखिएगा अहमदनगर का।
महाराष्ट्र राज्य के जो अहमदनगर जिला है साथियों, इसका नाम बदलकर अहिल्याबाई होलकर नगर रख दिया गया है, याद रखिएगा। अगला है, हाल ही में कौन विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव बनी है? तो देखिए विश्व मौसम विज्ञान संगठन की प्रथम महिला महासचिव कौन बनी है? तो याद रखिएगा सेलेस्टे, देखिए Celeste Saulo, option number B. अगला है, हाल ही में किस टीम ने men's hockey junior Asia cup 2023 का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा साथियों अपना भारत ने। अगला है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए उपाध्यक्ष बने हैं? तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अध्यक्ष मैंने अभी आपको बताया, जो कि पहली महिला, माफ करना, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव मैंने अभी आपको बताया कौन बनी थी, तो सेलेस्टे साउलो। और यहाँ पर पूछा गया है कि भारतीय मूल के व्यक्ति जो कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन के नए उपाध्यक्ष बने हैं, तो कौन है भाई वो? तो याद रखिएगा Mrityunjay Mohapatra ji, option number C. चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में 2 जून 2023 को भारत के किस राज्य ने अपना 10वां स्थापना दिवस मनाया? तो देखिएगा 2 जून 2023 को भारत के किस राज्य ने अपना 10वां स्थापना दिवस मनाया? तो भाई तेलंगाना ने, तेलंगाना करेक्ट होगा साथियों। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में steel authority of India limited यानी सेल, सेल के नए अध्यक्ष बने हैं? तो सेल के नए अध्यक्ष बने हैं साथियों अमरेंदु प्रकाश जी, याद रखना अमरेंदु प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में सोमा शंकर प्रसाद के स्थान पर यूको बैंक के नए प्रबंध निर्देशक यानी एमडी बने हैं? तो सोमा शंकर प्रसाद जो कि पहले यूको बैंक के एमडी थे, इनके जगह पर नए कौन बने हैं? तो याद रखिएगा Ashwini Kumar, option number C. अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में solar energy corporation of India के नए प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो देखिए solar energy corporation of India के नए प्रबंध निर्देशक कौन बने हैं? तो अजय यादव जी, याद रखिएगा option number B right answer है अजय यादव। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 51, हाल ही में किस देश से संबंधित लेखक जॉर्जी गोस्पोडिनोव ने इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 जीता है? तो याद रखिएगा बुल्गारिया के, है ना। किस देश के ये लेखक है साथियों? जॉर्जी गोस्पोडिनोव, तो याद रखिए बुल्गारिया के, जिन्होंने इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 को जीता है। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त नियुक्त किए गए हैं? तो भाई नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन नियुक्त किए गए हैं? तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जी, राइट है ऑप्शन नंबर बी। किस क्रिकेट टीम ने आईपीएल 2023 का खिताब जीता है? तो भाई आईपीएल 2023 का खिताब किसने जीता है 2023 में? इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता दीजिए सभी। चलिए सभी को पता होगा आईपीएल 2023 का खिताब गुजरात ने जीता है, मुंबई ने, राजस्थान ने या चेन्नई ने, चारों में से कोई एक तो आंसर है। आप लोग सभी इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट कर दीजिए साथियों, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में कौन सा राज्य भारत का पहला पूर्ण ई शासित राज्य बना है? तो देखिए भारत का वह पहला राज्य जो कि पूर्ण ई शासित बना है, तो याद रखिएगा केरल, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे वर्ष 2023-24 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर है आर दिनेश को, याद रखना आर दिनेश को भारतीय उद्योग परिसंघ का नया अध्यक्ष चुना गया है। हाल ही में कौन अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला बनी है? तो अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला है साथियों Rayyanah Barnawi, option number B correct है, याद रखिएगा रैयाना बरनावी। हाल ही में किसे त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुना गया है? तो देखिए त्रिपुरा राज्य पर्यटन के नए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में सौरभ गांगुली को चुना गया है साथियों, याद रखिएगा सौरभ गांगुली। अगला है, किस टेनिस खिलाड़ी ने इटालियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो इटालियन ओपन 2023 का खिताब किसने जीता है पुरुषों की श्रेणी में? तो डेनिल मेदवेदेव ने, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में किसे भारतीय सेना के नए मास्टर जनरल सस्टेंस के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए भारतीय सेना के नए एमजीएस यानी मास्टर जनरल सस्टेंस के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अमरदीप सिंह ओजला जी को, अमरदीप सिंह ओजला। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस 21 मई को मनाया जाता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में केंद्र सरकार ने किरण रिजिजू के स्थान पर किसे भारत का नया कानून मंत्री बनाया है? तो भारत का नया कानून मंत्री कौन है? तो अर्जुन राम मेघवाल जी, याद रखिएगा। इनके स्थान पर इनके इनसे पहले कौन था? तो किरण रिजिजू। अगला है, हाल ही में देखिएगा सिद्धारमैया किस दक्षिणी राज्य के नए 22वें मुख्यमंत्री बने हैं? तो भाई सिद्धारमैया ये किस राज्य के नए मुख्यमंत्री हैं अभी वर्तमान में? तो कर्नाटक के, राइट है ऑप्शन नंबर डी। कौन व्यक्ति हाल ही में तेल और गैस क्षेत्र की नियामक संस्था पीएनजीआरबी के नए चेयरमैन बने हैं? तो देखिएगा पीएनजीआरबी के नए चेयरमैन यानी अध्यक्ष कौन बने हैं? तो A K Jain, option number C correct है। अगला है, हाल ही में किसे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों रवनीत कौर को, याद रखिएगा। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की नई अध्यक्ष कौन बनी है? तो रवनीत कौर। अगला है, हाल ही में शतरंज खिलाड़ी बुप्पल्ला प्रणीत अब तक के भारत के कौन से वे ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो याद रखिएगा 82वें, अभी 83वें भी बने हैं, 83वें भी, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए तो 82वें याद रखिएगा कौन बने हैं? तो बुप्पल्ला प्रणीत।
अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के नए निर्देशक बने हैं? विशेष निर्देशक तो मैंने आपको बताया, अब सीबीआई के नए निर्देशक कौन बने हैं? तो याद रखिए प्रवीण सूद जी, प्रवीण सूद जो कि सीबीआई के अभी वर्तमान में डायरेक्टर हैं। अगला, हाल ही में किसे माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर की नई सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भाई माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर की नई सीईओ के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो लिंडा याकारिनो को। याद रखिएगा लिंडा याकारिनो जो कि माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर की नई सीईओ हैं। अगला है, हाल ही में कौन आईपीएल में अब तक सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं? तो याद रखिएगा यशस्वी जायसवाल, जिन्होंने केवल तेरह गेंदों पर अर्धशतक लगाया था। हाल ही में कौन फैशन ब्रांड गुक्के, देखिए गुक्की, गुक्की की पहली इंडियन ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनी है? तो याद रखिएगा राइट आंसर है Alia Bhatt, option number D. अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस यानी नेशनल टेक्नोलॉजी डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 11 मई को। हाल ही में किस महिला खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है? तो करेक्ट आंसर है साथियों ऑप्शन नंबर बी नारूमोल चाइवई ने, जो कि थाईलैंड की हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने अप्रैल 2023 के लिए ICC player of the month का पुरस्कार जीता है? तो राइट आंसर होगा फखर जमान ने, फखर जमान जो कि पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी ने वर्ष 2023 का Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा लियोनेल मेसी ने साथियों। ठीक है, किस पुरुष खिलाड़ी ने वर्ष 2023 का Laureus Laureus world sportsman of the year का पुरस्कार जीता है? तो लियोनेल मेसी ने, जिनका संबंध है फुटबॉल से। हाल ही में पुलित्जर प्राइज 2023 के विजेताओं की घोषणा हुई, जो कि किस क्षेत्र में दिया जाता है? यानी पुलित्जर प्राइज जो है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो पत्रकारिता के क्षेत्र में साथियों, ऑप्शन नंबर सी राइट है। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब यानी एमसीसी के नए अध्यक्ष बने हैं? तो मैरीलेबोन क्रिकेट क्लब के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो याद रखिएगा सभी साथी Mark Nicholas, option number C. चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में जारी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 के 180 देशों में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो 161वां स्थान याद रखिएगा, किसमें? तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 में। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति विश्व बैंक के नए अध्यक्ष बने हैं? तो याद रखिएगा विश्व बैंक के नए अध्यक्ष अभी कौन बने हैं? तो Ajay Banga ji, option number C, ये भारतीय मूल के हैं अजय बंगा।
हाल ही में किसे अतनु कुमार दास के स्थान पर बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो याद रखिए रजनीश कर्नाटक जी को, रजनीश जी को जो है साथियों अभी बैंक ऑफ इंडिया का नया एमडी, एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। हाल ही में कौन चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियनशिप खिलाड़ी बने हैं? तो देखिएगा चीन के प्रथम विश्व शतरंज चैंपियनशिप कौन बने हैं या चैंपियन कौन बने हैं? तो याद रखना Ding Liren, option number C correct है। अगला है, कौन व्यक्ति हाल ही में साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष बने हैं? तो याद रखिएगा साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो Pankaj Singh ji, option number C. अगला है, हाल ही में दिए गए फिल्म फेयर अवार्ड्स 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो साथियों याद रखना राजकुमार राव को, राजकुमार राव जिनको अभी फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किया गया? तो भाई देखिएगा काफी अच्छा क्वेश्चन है साथियों, भारत की पहली वाटर मेट्रो सेवा का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो केरल में, ऑप्शन नंबर एक केरल। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में आईटी उद्योग की शीर्ष व्यापार संस्था नैसकॉम के वर्ष 2023-24 के लिए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट होगा Anant Maheshwari ji, option number C. Next है, हाल ही में जारी विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिएगा 38वां स्थान साथियों, विश्व बैंक के लॉजिस्टिक प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत को 38वां स्थान मिला है। हाल ही में कौन जल बजट को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो देखिए जल बजट को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है केरल, याद रखिए option number D Kerala. Next है, प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो देखिएगा प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस जो है ये साथियों 22 अप्रैल को मनाया जाता है और प्रत्येक वर्ष विश्व जल दिवस जो है ये आपका 22 मार्च को मनाया जाता है, याद रखिएगा। कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन यानी एनटीआरओ के नए अध्यक्ष बने हैं? तो देखिए राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन याद रखिएगा कि नए अध्यक्ष कौन बने हैं अभी? तो साथियों अरुण सिन्हा जी, याद रखिएगा, ठीक है, बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकार, अधिकारी बनी है? तो देखिए वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो दीपिका मिश्रा, याद रखिए दीपिका मिश्रा जी, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में केजाद, देखिए केजाद भरूचा किस निजी बैंक के आ, किस निजी क्षेत्र के बैंक के नए उप प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो याद रखिएगा एचडीएफसी बैंक के, HDFC bank, option number D. अगला है, हाल ही में किसे वर्ष 2023 का लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड का अवार्ड मिला है? तो साथियों आशा भोसले को, याद रखिएगा लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड 2023 में किसे मिला है? तो आशा भोसले को।
हाल ही में कौन Wisden cricketer of the year सम्मान जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है? तो Wisden cricketer of the year सम्मान जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी है हरमनप्रीत कौर। याद रखिएगा साथियों, Harmanpreet Kaur, option number A correct है। हाल ही में कौन अज्ञात शवों को, अज्ञात शव, अज्ञात शव मतलब क्या होता है कि मान लेते हैं कहीं पर कोई भी लाश मिला है, किसी का डेथ बॉडी, जो कि जिसकी पहचान नहीं किया जा सकता है, जिसका कोई दावा नहीं करता है कि ये मरने वाला आदमी मेरे घर का है, उसको बोलते हैं अज्ञात शव। ठीक है, तो अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो भाई अज्ञात, अज्ञात शवों का डीएनए डेटाबेस बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है Himachal Pradesh. Option number C right answer है। हाल ही में किस सुंदरी ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज जीता है? तो याद रखिए नंदिनी गुप्ता ने। Option number D correct answer है साथियों। अगला क्वेश्चन है, कौन लसित मलिंगा का रिकॉर्ड तोड़कर आईपीएल में अब तक के सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं? तो साथियों याद रखिएगा Kagiso Rabada, option number A. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किया गया? तो भाई उत्तर पूर्वी भारत यानी पूर्वोत्तर क्षेत्र में पहले एम्स का उद्घाटन कहां पर किया गया? तो याद रखिएगा गुवाहाटी में, option number B, Guwahati Assam. देखिए प्रतिवर्ष पूरे भारत में 14 अप्रैल को किस महापुरुष की जयंती मनाई जाती है? तो साथियों 14 अप्रैल को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती मनाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, किस पुरुष क्रिकेटर को मार्च 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो याद रखिएगा साकिब अल हसन को, जो कि बांग्लादेश के ऑलराउंडर हैं। नेक्स्ट, किस शहर में भारत का पहला थ्री प्रिंटेड पोस्ट ऑफिस खोला जाएगा? तो भारत का पहला थ्री प्रिंटेड पोस्ट ऑफिस किस शहर में खोला जाएगा? याद रखिएगा साथियों बेंगलुरु में, ऑप्शन नंबर सी बेंगलुरु। हाल ही में भारत की पहली semi high speed regional rail का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखिए भारत की पहली semi high speed regional rail का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो रैपिड एक्स, याद रखिएगा रैपिड एक्स, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक पास किया है? तो राइट आंसर है साथियों तमिलनाडु ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में एलआईसी के नए मुख्य निवेश अधिकारी बने हैं? तो एलआईसी के नए मुख्य निवेश अधिकारी कौन बने हैं? तो Ratnakar Patnaik ji, option number C Ratnakar Patnaik, याद रखिएगा। 7 अप्रैल 2023 को मनाए गए विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम क्या रखी गई? अब देखिए 7 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, तो 2023 का थीम क्या था? तो याद रखिएगा हेल्थ फॉर ऑल, है ना, यानी स्वास्थ्य सभी के लिए, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन अमेरिकी प्रभाव वाले ग्रुप नाटो का 31वां सदस्य देश बना है? NATO, North Atlantic Treaty Organization इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। तो नाटो का 31वां सदस्य देश कौन बना है? तो फिनलैंड, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी फिनलैंड। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक के रूप में चुने गए हैं? तो देखिए आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक नीरज निगम जी को चुना गया है, तो याद रखिए option number C Neeraj Nigam. हाल ही में किसे सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए प्रबंध निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो साथियों सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए प्रबंध निर्देशक के रूप में केनिची उमेदा को नियुक्त किया गया है, याद रखिएगा केनिची उमेदा। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में दोपहिया वाहन कंपनी हीरो मोटोकॉर्प के नए सीईओ बने हैं? तो भाई हीरो मोटोकॉर्प के नए मुख्य, मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने हैं? तो याद रखिए Niranjan Gupta ji, option number A right answer है निरंजन गुप्ता। हाल ही में भारतीय मूल के व्यक्ति, भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी विदेश विभाग के नए सीईओ बने हैं। तो भाई भारतीय मूल के व्यक्ति कौन है इनमें से जो कि अमेरिकी विदेश विभाग के नए सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर होगा रिचर्ड वर्मा, याद रखिए option number D Richard Verma. हाल ही में ईपीएफओ ने वर्ष 2022-23 के लिए कर्मचारी भविष्य निधि पर ब्याज दर 8.10% से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो याद रखिएगा 8.15%, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। किस क्रिकेट टीम ने पहली बार आयोजित वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा साथियों मुंबई इंडियंस ने, ठीक है। अब देखिए जिस तरह आईपीएल खेला जाता था जेंट्स का, पुरुषों का, उसी तरह महिलाओं का भी ये वुमेन्स प्रीमियर लीग जो है ये 2023 से ही शुरुआत हुई है और इसका खिताब किसने जीता है, ठीक है, आ, तो याद रखिएगा मुंबई इंडियंस ने, माफ करना, इसको पहली मुंबई इंडियंस ने पहली बार जीता है, याद रखना, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अगला हाल ही, हाल ही में कौन मार्कोस त्रोइजो के स्थान पर न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख बनी है? तो याद रखिए न्यू डेवलपमेंट बैंक की नई प्रमुख बनी है डिल्मा, डिल्मा रुसेफ, है ना, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है साथियों। अगला, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति टेक्स्ट एडिटिंग प्लेटफॉर्म देखिए ग्रामरली के नए सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर है Rahul Roy Chowdhury ji, option number B. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 4% से बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो साथियों राइट आंसर होगा 42%, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। हाल ही में अर्जेंटीना के लुइस कैफरेली को एबेल प्राइज 2023 मिला, जो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो याद रखिएगा एबेल प्राइज जो कि गणित के क्षेत्र में दिया जाता है और 2023 में किसे मिला है? तो लुइस कैफरेली को, जो कि अर्जेंटीना के हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? अभी आपको बताया 22 मार्च को, ऑप्शन नंबर ए।
देखिए, कौन सा राज्य हाल ही में राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो साथियों याद रखिएगा, राइट टू हेल्थ बिल पारित करने वाला भारत का पहला राज्य है राजस्थान। राइट है ऑप्शन नंबर डी। प्रतिवर्ष पूरे भारत में शहीद दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 23 मार्च को। इसी दिन साथियों सुखदेव भगत गुरु और देखिए सुखदेव भगत सिंह और राजगुरु को फांसी दी गई थी, इसीलिए 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है। अगला, हाल ही में भारत की किस प्रथम महिला खिलाड़ी के नाम पर रायबरेली में स्टेडियम बनाया गया? तो याद रखिएगा रानी रामपाल के नाम पर। रानी रामपाल जो कि भारत की हॉकी टीम की महिला खिलाड़ी हैं, यानी महिला हॉकी टीम की प्लेयर हैं। हाल ही में किसे दीपक बागला के स्थान पर इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है? तो साथियों याद रखिए मनमीत के चंदा जी को, माफ करना मनमीत के नंदा जी को, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी टिम पेन ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो भाई टिम पेन ये तो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण कुमार सिंह के स्थान पर बीपीसीएल के नए चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक बने हैं? तो राइट आंसर है जी कृष्ण कुमार, याद रखिए, जो कि बीपीसीएल के नए चेयरमैन और प्रबंध निर्देशक बने हैं। ठीक है, हाल ही में किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका शिव शंकरी को वर्ष 2022 का सरस्वती सम्मान मिला है? तो भाई 2022 का सरस्वती सम्मान किसको मिला है? तो शिव शंकरी जी को। ये किस भाषा की प्रसिद्ध लेखिका हैं? तो याद रखिए तमिल भाषा की, ऑप्शन नंबर ए राइट है, तमिल। हाँ देखिएगा, हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भाई वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत को 125वां स्थान मिला है, याद रखिएगा 2023 में, यानी विश्व खुशहाली खुशहाली की रिपोर्ट में। अगला है, हाल ही में कौन आईटी कंपनी टीसीएस के नए एमडी और सीईओ बने हैं? टीसीएस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। तो टीसीएस के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो याद रखिएगा के कृतिवासन जी को, के कृतिवासन जी जो कि टीसीएस के नए एमडी और सीईओ बने हैं। हाल ही में सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड में Shashikant Das governor of the year पाने वाले अब तक के कौन से भारतीय बन गए हैं? तो याद रखिएगा दूसरे, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, हाल ही में कौन प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं? तो भाई रवि चौधरी, याद रखिएगा साथियों। देखिए प्रथम भारतीय मूल के व्यक्ति जो कि अमेरिकी एयरफोर्स के सहायक रक्षा मंत्री बने हैं वो हैं रवि चौधरी जी। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में अमेरिका के नए राजदूत बने हैं? तो अमेरिका के नए राजदूत कौन बने हैं? तो Eric Garcetti, option number B correct answer है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जारी सिपरी की वर्ष 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक कौन दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश बना है? तो याद रखिएगा भारत।
नेक्स्ट है, हाल ही में जारी हुई आईक्यू एयर की वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2022 में भारत को दुनिया भर में कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिएगा आठवां स्थान साथियों, ठीक है। देखिए आईक्यू एयर की वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2023 में भारत को आठवां स्थान मिला है। हाल ही में किस पुरुष क्रिकेटर को फरवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा हैरी ब्रुक को, हैरी ब्रुक जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन की पहली महिला लोको पायलट बनी है? तो सुरेखा यादव साथियों याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में आईटी कंपनी टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो मोहित जोशी जी, मोहित जोशी जो कि टेक महिंद्रा के नए एमडी और सीईओ बने हैं। हाल ही में किसे वर्ष 2022 का व्यास सम्मान मिला है? तो देखिए 2022 का व्यास सम्मान डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जी को मिला है। व्यास सम्मान जो कि साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। अगला है, ऑस्कर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है? तो राइट आंसर है साथियों ब्रेडन फ्रेजर को, याद रखिएगा, जिन्होंने ऑस्कर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता है। हाल ही में 10 मार्च 2023 को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने यानी सीआईएसएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो याद रखिएगा साथियों चौवनवा, 54। हाल ही में कौन भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनी है? तो याद रखिए शालिजा धामी, शालिजा धामी जो कि भारतीय वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनी है। हाल ही में मानिक साहा लगातार दूसरी बार किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा त्रिपुरा राज्य के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में कौन न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज बने हैं? तो देखिए अरुण सुब्रमण्यम जी जो कि न्यूयॉर्क के कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज बने हैं। अगला हाल ही में नेफ्यू रियो कौन सी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं? तो देखिए नेफ्यू रियो कितनी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा पांचवी बार, option number C right answer है। अगला है कौन हाल ही में कौन विद्या देवी भंडारी के स्थान पर नेपाल के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो देखिए नेपाल के नए राष्ट्रपति अभी हैं Ramchandra Paudel ji, option number C. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने प्रिट्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 2023 को जीता है जो कि पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है? तो याद रखिएगा डेविड चीपरफील्ड ने, है ना, डेविड चीपरफील्ड। हाल ही में किस फुटबॉल टीम ने संतोष ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो राइट आंसर है कर्नाटका ने, याद रखिएगा संतोष ट्रॉफी जिसका संबंध है फुटबॉल से। देखिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने BBC Indian sports women of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो साथियों याद रखिएगा मीराबाई चानू ने, मीराबाई चानू जिनका संबंध है भारोत्तोलन से। अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में वित्त मंत्रालय के तहत 28वें लेखा महानियंत्रक बने हैं? तो भाई वित्त मंत्रालय के तहत 28वें लेखा महानियंत्रक कौन बने हैं? याद रखिए S M S S Dubey ji, option number C S S Dubey. अगला, प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर है 8 मार्च को, ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो साथियों याद रखना अनुपमा उपाध्याय, इन्होंने नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है। हाल ही में वो वान थुओंग किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो याद रखिएगा वियतनाम के, ऑप्शन नंबर डी। कौन व्यक्ति हाल ही में पत्र सूचना कार्यालय के नए प्रधान निर्देशक बने हैं? तो साथियों देखिएगा पत्र सूचना कार्यालय के नए प्रधान निर्देशक कौन बने हैं? तो Rajesh Malhotra ji, option number C. अगला है, हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल की नई महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भाई रश्मि शुक्ला जी को, साथियों याद रखिएगा रश्मि शुक्ला जी को, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं? तो भाई केंद्रीय विद्युत निया देखिए केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आपको याद रखना है जिष्णु बरुआ, जिष्णु बरुआ जी, ऑप्शन नंबर बी। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में अरुण चावला के स्थान पर फिक्की के नए महासचिव बने हैं? तो फिक्की के नए महासचिव कौन बने हैं? तो शैलेश पाठक जी साथियों, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस महिला फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो FIFA player of the year 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? तो एलेक्सिया पुटेलस ने, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस पुरुष फुटबॉलर ने FIFA player of the year 2022 का पुरस्कार जीता है? तो लियोनेल मेसी ने, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में जारी हुई वर्ष 2023 की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत को 55 देशों में से कौन सा स्थान मिला है? तो 55 देशों की सूची में भारत को 42वां स्थान मिला है, किसमें? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में, याद रखना। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने ICC women's T twenty world cup 2023 का खिताब जीता? तो याद रखिए ऑस्ट्रेलिया ने, ऑप्शन नंबर डी। अगला, कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए drug controller drug controller general बने हैं? तो भारत के नए ड्रग कंट्रोलर जनरल कौन बने हैं साथियों, यानी डीसीजीआई? तो याद रखिएगा सभी साथी doctor Rajiv Raghuvanshi ji, option number D. Next है, हाल ही में यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो याद रखिए यूनिसेफ इंडिया ने किसे अपना नेशनल एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो आयुष्मान खुराना जी को, option number C correct answer है।
हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के 80वें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो भाई भारत के 80वें ग्रैंड मास्टर कौन से शतरंज खिलाड़ी बने हैं? तो Vignesh NR, option number C correct है। अगला है, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार किस राज्य में उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जाएगा? तो देखिए उत्तर भारत का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो हरियाणा में, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं? तो देखिए नीति आयोग के नए सीईओ कौन है? तो BVR Subrahmanyam ji, option number A correct है, बीवीआर सुब्रमण्यम। नेक्स्ट है दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो देखिए करेक्ट है द कश्मीर फाइल्स को साथियों, याद रखिएगा, ठीक है। दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो द कश्मीर फाइल्स को। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने रणजी ट्रॉफी 2022-23 का खिताब जीता है? तो करेक्ट है सौराष्ट्र ने, याद रखिए सौराष्ट्र, ऑप्शन नंबर डी, यानी गुजरात ने। हाल ही में बाफ्टा अवार्ड शो 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ मुख्य अभिनेता का अवार्ड मिला है? तो राइट आंसर है ऑस्टिन बटलर को, ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है साथियों, हाल ही में यूरोपीय संघ ने किस वर्ष से गैस और डीजल कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? भाई देखिएगा यूरोपियन यूनियन जो है ना, वो किस वर्ष से जो कार पेट्रोल और डीजल से चलती, माफ करना गैस और डीजल से चलती है, उसकी बिक्री पर ही प्रतिबंध लगा देगा, तो 2035 से, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किस खेल से संबंधित महान भारतीय खिलाड़ी तुलसीदास बलराम का सत्तासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो याद रखिए फुटबॉल से संबंधित, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किसे बीएस राजू के स्थान पर भारतीय थल सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा साथियों एमवी सुचिंद्र कुमार जी को, option number A. Next question है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति video streaming, video streaming platform YouTube के नए सीईओ बने हैं? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के व्यक्ति जो कि यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं, कौन है वो? तो नील मोहन जी, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर बनी है? तो भाई टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में 100 विकेट लेने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर कौन बनी है? तो Deepti Sharma, option number A correct answer है। हाल ही में किसे महाराष्ट्र राज्य का नया राज्यपाल नियुक्त किया गया है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा रमेश बैस को, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, हाल ही में निकोस क्रिस्टोडोलाइड्स किस यूरोपीय देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो याद रखिएगा साइप्रस के, option number D Cyprus. Next है, हाल ही में किसे वर्ष 2022 के महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, देखिएगा तो भाई महाराष्ट्र के भूषण पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है वर्ष 2022 के लिए? तो याद रखिएगा सभी अप्पा साहेब धर्माधिकारी जी को। Option number B right answer है। हाल ही में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू भारत के किस पड़ोसी देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो याद रखिएगा साथियों बांग्लादेश के, ऑप्शन नंबर डी। हाल ही में किस पुरुष क्रिकेटर को जनवरी महीने के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा शुभमन गिल को, शुभमन गिल भारत। अगला है, हाल ही में कौन क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक जड़ने वाले पहले भारतीय कप्तान बने हैं? तो राइट आंसर है रोहित शर्मा, हिटमैन। हाल ही में किस शहर में भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट खुला है? तो भाई भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट किस शहर में खुला है? तो याद रखिएगा साथियों कश्मीर में, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, हाल ही में आरबीआई ने रेपो रेट में 0.25% की बढ़ोतरी की है, जो अब बढ़कर कितनी हो गई है? तो भाई पहले आरबीआई का रेपो रेट, रेपो दर कितना था? तो 6.25 था, और अभी 0.25 जब वृद्धि हो गया है तो 6.5% हो गया है। याद रखिएगा 6.50%, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, हाल ही में फ्रांसीसी खिलाड़ी राफेल वरेन ने किस अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया है? तो याद रखिएगा फुटबॉल से। नेक्स्ट है, हाल ही में के सत्यनारायण राजू किस बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो याद रखना साथियों केनरा बैंक के, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन भारतीय मूल की प्रथम महिला हार्वर्ड हार्वर्ड लॉ रिव्यू की नई अध्यक्ष बनी है? तो भाई देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों अप्सरा अय्यर। याद रखिए अप्सरा अय्यर जो कि हार्वर्ड लॉ रिव्यू की नई अध्यक्ष बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी आरोन फिंच ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो करेक्ट होगा ऑस्ट्रेलिया के एरोन फिंच, जो कि ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर थे। हाल ही में पैंसठवें ग्रैमी अवार्ड्स के विजेताओं की घोषणा हुई, जो किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो भाई ग्रैमी पुरस्कार जो है ये साथियों म्यूजिक यानी संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। प्रतिवर्ष विश्व कैंसर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर है 4 फरवरी को। 4 फरवरी को प्रत्येक वर्ष कैंसर दिवस मनाया जाता है। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे परवेज मुशर्रफ का उन्यासी उन्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। तो परवेज मुशर्रफ ये साथियों पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति थे। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने गरीब महिलाओं के लिए लाडली बहना नामक योजना शुरू की है? तो करेक्ट होगा मध्य प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर डी। कौन व्यक्ति हाल ही में संदीप सिंह के स्थान पर भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं? तो करेक्ट है, याद रखिएगा अमरप्रीत सिंह जी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस टीम ने मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जीता है? तो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का खिताब जर्मनी ने जीता है, याद रखिएगा जर्मनी।
हाल ही में किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मुरली विजय ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया है? तो भाई मुरली विजय जो कि क्रिकेट खेलते थे, इन्होंने संन्यास ले लिया है, याद रखिएगा। अगला है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में 30 जनवरी को शहीद दिवस किनकी पुण्यतिथि पर मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर। अगला है, किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा आर्याना सबलेंका ने, ऑप्शन नंबर बी। किस खिलाड़ी ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा नोवाक जोकोविच ने, ऑप्शन नंबर ए। किस क्रिकेट टीम ने women's under 19 T twenty world cup का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा भारत ने। अगला है, हाल ही में देखिए पेट्र पावेल किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो भाई पेट्र पावेल जो है ये चेक गणराज्य के नए राष्ट्रपति बने हैं, याद रखिएगा। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो करेक्ट होगा साथियों 25 जनवरी को। हाल ही में 26 जनवरी 2023 को पूरे भारत में कौन सा गणतंत्र दिवस मनाया गया? तो याद रखिएगा साथियों चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में किसे टाटा ट्रस्ट के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए टाटा ट्रस्ट के नए सीईओ कौन बने हैं? तो Siddharth Sharma ji, option number B. हाल ही में कुल कितनी हस्तियों को पद्म अवार्ड 2023 के लिए चुना गया? यानी 2023 में पद्म पुरस्कार कुल कितने व्यक्तियों को दिया गया? तो 106 व्यक्तियों को, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला आईसीसी अवार्ड्स 2022 में किसे वर्ष की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर के रूप में चुना गया या पुरस्कार मिला? तो याद रखिए नेट नेट सीवर को, नेट सीवर जो कि इंग्लैंड की महिला क्रिकेटर हैं। आईसीसी अवार्ड 2022 में किसे वर्ष आईसीसी अवार्ड 2022 में किसे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिएगा बाबर आजम को, बाबर आजम जो कि पाकिस्तान के कैप्टन हैं। हाल ही में 24 जनवरी 2023 को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया गया, जिसे पहले बार या पहले बार या पहली बार किस वर्ष में मनाया गया था? तो याद रखिएगा पहली बार अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2019 में मनाया गया था, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। देखिए कौन व्यक्ति हाल ही में नागरिक उड्डयन महानिर्देशक महानिर्देशालय के नए महानिर्देशक बने हैं? तो भाई नागरिक उड्डयन महानिर्देशालय के नए महानिर्देशक कौन बने हैं? तो याद रखिएगा Vikram Devdutt ji, option number D. चलिए क्वेश्चन नंबर 201, प्रतिवर्ष 23 जनवरी को पूरे भारत में पराक्रम दिवस किनकी जयंती पर मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर। सुभाष चंद्र बोस की जयंती 23 जनवरी को मनाया जाता है और इसी दिन पूरे भारत में पराक्रम दिवस मनाया जाता है। हाल ही में कौन अमेरिकी राज्य मैरीलैंड की लेफ्टिनेंट गवर्नर बनने वाली प्रथम भारतीय अमेरिकी बनी है? तो करेक्ट होगा अरुणा डेविड, माफ करना अरुणा मिलर है ना, Aruna Miller, option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में क्रिस हिपकिंस को किस देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? तो क्रिस हिपकिंस ये किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो न्यूजीलैंड के, याद रखिएगा न्यूजीलैंड के ये प्रधानमंत्री हैं अभी। चलिए, कौन व्यक्ति हाल ही में वेदांता समूह की कंपनी देखिए कैन ऑयल गैस के नए सीईओ बने हैं? तो राइट आंसर है साथियों Nick Walker, option number A correct है। अगला है, हाल ही में कौन भारत का पहला संविधान साक्षर जिला बना है? तो भाई भारत का पहला संविधान साक्षर जिला कौन बना है? तो कोल्लम, कोल्लम जो कि केरल राज्य का एक जिला है, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में 19 जनवरी 2023 को राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल यानी एनडीआरएफ का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो याद रखिएगा 18वां स्थापना दिवस। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बने हैं? तो भाई भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बने हैं साथियों Pankaj Kumar Singh ji, option number C. देखिए जुलाई महीने के जो बाकी के current affairs है वो आपको लास्ट लास्ट में मिलेंगे, ठीक है। देखिए आप लोग साथियों अभी तक अगर क्लास लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग लाइक कर दीजिए। और ये क्वेश्चंस जो मैं आपको करवा रहा हूँ ना, सारे क्वेश्चन मैंने छाट छाट कर लिया है जो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। देखिए हाल ही में किसे आर्मेनिया के आर्मेनिया में भारत की अगली राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नीलाक्षी सिन्हा जी को, याद रखिएगा नीलाक्षी सिन्हा जिनको आर्मेनिया में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है। हाल ही में किस देश से संबंधित सुंदरी, ठीक है, आर बोनी ग्रेबियल ने मिस यूनिवर्स 2022 की प्रतियोगिता जीती है? तो याद रखिएगा साथियों अमेरिका की, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे आईटी कंपनी देखिए कॉन्जीजेंट के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? तो रवि कुमार जी को, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। हाल ही में कौन तेलंगाना राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है? तो भाई तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव है Shanti Kumari ji, option number B. अगला है, हाल ही में जारी हुई हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारतीय पासपोर्ट को कौन सा स्थान मिला है? तो साथियों याद रखिएगा पचासीवां स्थान, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, है ना, पचासीवां। अगला है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति नासा के तकनीकी प्रमुख बने हैं? तो करेक्ट है साथियों एच देखिए एसी चरनिया, एसी चरनिया जो कि नासा के तकनीकी प्रमुख बने हैं। हाल ही में कौन ब्रो में विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला ऑफिसर बनी है? तो याद रखिएगा साथियों के सुरभि जाखमोला, के सुरभि जाखमोला जो कि ब्रो में विदेशी असाइनमेंट पर तैनात होने वाली पहली महिला ऑफिसर बनी है। अगला है, प्रतिवर्ष 12 जनवरी को भारत भर में राष्ट्रीय युवा दिवस यानी नेशनल यूथ डे ये किनके जन्म दिवस पर मनाया जाता है? तो राइट है स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस पर। अगला है, हाल ही में कौन पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग सेवा देने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो याद रखिएगा केरल, ऑप्शन नंबर ए।
कौन व्यक्ति हाल ही में पेमे, पेटीएम पेमेंट्स बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो याद रखिएगा साथियों सुरिंदर चावला, जो कि पेटीएम पेमेंट्स बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं। कौन व्यक्ति हाल ही में अखिल भारतीय रत्न एवं आभूषण घरेलू उत्पाद परिषद के नए चेयरमैन बने हैं? तो अखिल भारतीय रत्न एवं आभूषण घरेलू परिषद के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो Sanyam Mehra ji, option number B correct है साथियों। हाल ही में किस भारतीय राज्य की पहल जगह मिशन को UN Habitats world habitat award 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ओडिशा, याद रखिएगा। किस भारतीय राज्य की पहल जगह मिशन को UN Habitats world habitat award 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये देखिए जगह मिशन जो है साथियों उड़ीसा ने शुरू किया था, तो उड़ीसा करेक्ट होगा। हाल ही में कुलदीप सिंह पठानिया को किस राज्य की विधानसभा के नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो याद रखिएगा साथियों हिमाचल प्रदेश के। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन जसप्रीत बुमराह के बाद भारत के अब तक के सबसे तेज गेंदबाज बन गए हैं? तो याद रखिएगा Umran Malik, option number C. हाल ही में कौन सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी बनी है? तो याद रखिएगा K Shiva Chauhan, option number D. कौन व्यक्ति हाल ही में परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं? तो परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? याद रखिएगा साथियों Dinesh Kumar Shukla ji, option number D. हाल ही में कितनी हस्तियों को वर्ष 2023 के प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के लिए चुना गया? तो याद रखिएगा 27 हस्तियों को, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में इंडियन ओवरसीज बैंक के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो याद रखिएगा अजय कुमार श्रीवास्तव जी। प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो साथियों देखिए प्रतिवर्ष दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस ये 28 जुलाई को मनाया जाता है। माफ करना यार एक सेकंड है ना, देखिएगा 29 जुलाई होना चाहिए, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, बिल्कुल 29 जुलाई को ही अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस यानी इंटरनेशनल टाइगर डे मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी राइट है। हाल ही में कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? अभी हाल ही में आपने सुना होगा न्यूज में, जुलाई का ही ये बात है, कुछ दिनों पहले का पहले का, जो कि तिरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने थे? तो Aditya Samant ji, option number D correct होगा साथियों। अगला है, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार भारत के किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन भारत बनेगा? तो याद रखिएगा नई दिल्ली में, ठीक है, जो कि साथियों भारत के दुनिया का, यार भारत का ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम बनेगा ये युगे युगीन भारत, कहाँ पर? नई दिल्ली में।
अगला, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस जो है ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो 28 जुलाई को, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में 27 जुलाई 2023 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ, सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो याद रखिएगा पचासीवा, ऑप्शन नंबर बी। अगला, प्रतिवर्ष दुनिया भर में 28 जुलाई को किस रोग के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए एक दिवस मनाया गया या मनाया जाता है? तो देखिए 28 जुलाई को किस रोग के बारे में जागरूकता के लिए एक दिवस मनाया जाता है? तो हेपेटाइटिस के लिए, याद रखिएगा वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष पूरे भारत में कारगिल विजय दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा 26 जुलाई को, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी लाहिरू लाहिरू थिरीमाने ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है? तो राइट आंसर होगा श्रीलंका के लाहिरू थ्री थ्रीमाने, ये कि ये जो साथियों श्रीलंका के क्रिकेटर थे जिन्होंने अभी संन्यास ले, लेने की घोषणा कर दी है। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में दुलीप ट्रॉफी, इसको दिलीप ट्रॉफी भी बोलते हैं, तो दुलीप ट्रॉफी या दिलीप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर होगा साउथ जोन ने, है ना, south zone, option number B correct answer हो जाएगा साउथ जोन। अगला है, हाल ही में कौन न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो देखिए राइट आंसर है राजस्थान। याद रखिएगा न्यूनतम आय गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य है राजस्थान। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रसारण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो देखिए नेशनल ब्रॉडकास्टिंग डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो 23 जुलाई को मनाया जाता है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किए गए हैं? तो राइट आंसर होगा राकेश पाल जी को, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, याद रखिएगा जो कि भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक बने हैं राकेश पाल। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने महिलाओं को प्रति माह आर्थिक सहायता देने हेतु गृहलक्ष्मी नामक योजना शुरू की है? तो देखिए गृहलक्ष्मी नामक योजना ये कर्नाटका राज्य ने शुरू किया है साथियों, याद रखिएगा महिलाओं को प्रति प्रति माह आर्थिक सहायता देने हेतु। हाल ही में कौन मनमीत के चंदा, माफ करना, मनमीत के नंदा के स्थान पर इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ बनी है? अभी मैंने आपको बताया था कि मनमीत के चंदा नंदा जो है इन्वेस्ट इंडिया की नई एमडी और सीईओ बनी है। अब देखिए वो बदल गई हैं, तो कौन बनी है अभी नई? तो याद रखिएगा निबू निवृत्ति रॉय, है ना, याद रखिए निवृत्ति रॉय जो कि साथियों अभी नई इन्वेस्ट इंडिया की एमडी और सीईओ बनी है।
अब कौन व्यक्ति हाल ही में सीमेंट मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बने हैं? तो राइट आंसर होगा Neeraj Akhoury, option number B. अगला है, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व शतरंज दिवस इंटरनेशनल चेस डे किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिए 20 जुलाई को, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, हाल ही में देखिए, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे ओमन चांडी का उन्यासी वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो याद रखिए केरल के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके थे ये ओमन चांडी, जिनका अभी निधन हो गया। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने विंबलडन 2023 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो देखिए राइट आंसर होगा मार्केटा, मार्केटा बोंड्रोसोवा ने, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, हाल ही में 16 जुलाई 2023 को भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो साथियों पंचानबेवां स्थापना दिवस। हाल ही में किस टेनिस खिलाड़ी ने विंबलडन 2023 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो याद रखिए कार्लोस अल्काराज ने, ऑप्शन नंबर सी। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस ये किस तारीख को मनाया जाता है? World day of international justice. तो याद रखिएगा साथियों अंतर्राष्ट्रीय विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो 17 जुलाई को, ऑप्शन नंबर सी राइट है। हाल ही में पीएम मोदी को किस देश ने अपने सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया है? तो याद रखिएगा फ्रांस ने, ऑप्शन नंबर सी। प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व युवा कौशल दिवस वर्ल्ड यूथ स्किल डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 15 जुलाई को। हाल ही में आईएफएस अधिकारी देवेश उत्तम को किस देश में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा लिथुआनिया में, ऑप्शन नंबर बी। कौन व्यक्ति हाल ही में एसबीआई कार्ड के नए एमडी और सीईओ बने हैं? तो याद रखिएगा साथियों अभिजीत चक्रवर्ती, जो कि एसबीआई कार्ड के नए एमडी और सीईओ बने हैं। किस महिला क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा एस्ले गार्डनर, जो कि ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेटर हैं। हाल ही में 12 जुलाई 2023 को नाबार्ड ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो देखिए राइट आंसर होगा बयालीसवां। नाबार्ड की स्थापना साथियों 1982 में हुई थी। नाबार्ड का मुख्यालय जो है मुंबई में स्थित है। अगला है, किस पुरुष क्रिकेटर को जून 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो याद रखिएगा बानिंदु, बानिंदु हसरंगा को, जो कि श्रीलंका के हैं। हाल ही में कौन युवा वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप की रिकर्व वर्ग में स्वर्ण जीतने वाली पहले भारतीय खिलाड़ी बने हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा पार्थ सालुंखे। देखिए साथियों वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप की रिकर्व वर्ग में स्वर्ण जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? तो पार्थ सालुंखे, याद रखिएगा।
प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व जनसंख्या दिवस यानी वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ये किस तारीख को मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 11 जुलाई को, ऑप्शन नंबर ए। कौन व्यक्ति हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं? तो करेक्ट है के राजा रमन जी, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में किसे जापानी स्पोर्ट्स ब्रांड, ठीक है, देखिए एसिक्स इंडिया की नई ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा श्रद्धा कपूर को, ऑप्शन नंबर ए। कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं? तो साथियों याद रखिए जस्टिस एपी शाही, है ना, जस्टिस एपी शाही जो कि राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण आयोग के नए अध्यक्ष बने हैं। हाल ही में किसे आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? चलिए ये भी चेंज हो गया साथियों, देखिए आरबीआई के नए कार्यकारी निर्देशक अभी कौन बने हैं? तो पी वासुदेवन जी, याद रखिएगा P Vasudevan, option number D right answer है। हाल ही में किस खेल से संबंधित बांग्लादेशी खिलाड़ी तमीम इकबाल ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया है? तब देखिएगा किस खेल से संबंधित बांग्लादेशी खिलाड़ी तमीम इकबाल ने अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास ले लिया है? तो भाई आपको यहाँ याद रखना है, देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस खेल से? तो क्रिकेट से संबंधित, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी हुई ग्लोबल प्लेस इंडेक्स 2023 में भारत को 163 देशों में कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखिएगा 126वां। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस। आपको आज का क्लास कैसा लगा है आप हमें ज़रूर बताइए। साथियों मैंने केवल आपको वही क्वेश्चंस कराया जनवरी 2023 से, जनवरी से लेकर अभी जुलाई 2023 तक वही क्वेश्चन आपको कराया जो क्वेश्चन आपको पढ़ने चाहिए, जो क्वेश्चन आपके पेपर में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो जनवरी से लेकर जुलाई तक का सारा करंट अफेयर्स आपका कंप्लीट हो गया। जुलाई मंथ का मैं एक सेपरेट करंट अफेयर्स का वीडियो कल आपको अपलोड कर दूंगा। जो भी मंथली करंट अफेयर्स देखते हैं आप लोग उसको जरूर सभी साथी मिलकर कल देख लेना उस क्लास को। इस क्लास को साथियों आप सभी से रिक्वेस्ट है अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। क्लास को एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको आज का क्लास कैसा लगा है। चैनल के अंदर जाओगे बहुत सारे मैराथन क्लास मैंने करवाए हैं, आप लोग जाकर देख सकते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर क्लासेस करवाए हैं, आप लोग जरूर देखिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, ऑल द बेस्ट सभी को, वंदे मातरम।